समस्कार बच्चों आज हम क्लास 9 का वर्क्षीट नमबर 85 करने जा रहे हैं जो टॉपिक है इस वर्क्षीट का वो है स्टेटिक्स यह रिवीजन है 48 और 49 वा नमबर 48 और 49 नमबर जो वर्क्षीट आया था उसका रिवीजन है यह चेप्टर बहुत ही इंपर्टेंट है इसमें बच्चों के पूरे के पूरे नमबर आने की संभावना होती है और इंट्रेस्टिंग भी होती है हर वो बच्चा इसको करना चाहता है और कम से कम एटेम्ट जरूर करता है हर बच्चा या नमबर आए या ना आए लेकिन attempt जरूर करता है तो इसलिए ये बहुत important है यदि आप उसको थोड़ा सा भी ध्यान से बनाए तो पूरे के पूरे नमबर आने की संभावना है सबसे पहले इसमें जो worksheet में सवाल है पहले तो question number 1 से लेके 5 तक इसमें option बाला multiple choice question है ये कुल इसमें worksheet में 10 सवाल है उसमें से 5 multiple choice वाले question है तो आए पहला सवाल से शुरू करें इसमें दिया हुआ है facts और figure collected with a definite purpose are called कोई भी डिप परपस के लिए कोई definite purpose के लिए कोई theme लेकर के definite purpose के लिए यदि आप कोई data कोई चीज इकठा करते हैं तो उसको कहते हैं data अब नेक्स सवाल है set a set of data contains 64 as the highest value and its range is 13 the lowest value of the data will be अब कह रहा है 64 highest value है range है 13 तो रेंज होता है क्या है range होता है difference between maximum and minimum marks तो minimum marks आपको कह रहा है minimum value यानि lowest value lowest value जदी आप निकालेंगे तो यह होता है 64 minus 13 64 minus 13 यानि maximum marks minus range करेंगे तो 51 answer होगा next सवाल है 10 20 20 30 the number 20 includes in अब देखिए 20 20 दोनों में हैं तो जो lower limit होता है वो include होता है उसमें तो यह lower limit यह और upper limit इसको कहते हैं तो देखिए इसमें तो यह upper limit है तो इसमें नहीं आएगा lower limit इसमें तो lower limit वाला include होता है यानि 20 से 30 में है अब next सवाल है the mark obtained from 17 students in mathematics test are given below 17 बच्चों का जो है उसमें नंबर दिया गया है जिस मैत के टेस्ट में जो लाया है तो कहरा रेंज बताने के तो इसी की तरह है रेंज क्या आओगा मैक्सिमम में से मीनिमम सब्स्ट्रेक्ट है तो मैक्सिमम हंड्रेड नंबर का है और मीनिमम आप ढूंडेंगे तो य तो ओτι नंबर कि इससे मिडिल वाला तो इसके मिडिल वाला आपको निकालने के लिए 130 प्लस 150 को को दोनों कोrev breath करें तो तो 280 280 का आधा 140 होता है हाव अब सिक्स्ट कोईस्टन कह रहा है क्लासीफाइट डडाटा क्लासीफाइट डडाट डाट डाटा गिवन बिलो आज प्रामरी एंड सेकंट्री डाटा किसको कहते हैं जब डाटा कलेक्ट करते तो उसमें आपका आप यदि दोर टू डोर जा करके या जैसे भी हो आप खुद इकठा करते हैं तो प्रामरी डाटा कहलाता है और सेकंट्री डाटा कहलाता है जो कि आप शुकिसी दूसरे परपस के लिए वह यूज किया था लेकिन आप अपने परपस के लिए उनके रिकॉर्ड से उनके द्वारा इकठा किया गया जो चुका है अब देखिए आप पहला कह रहा है जो कि सू साइज और टेन स्टूडेंट आप क्लास ने सू साइज आपको सब बच्चों से पूछना पड़ेगा देखना पड़ेगा तो यह आपका प्राइमरी डाटा कहलाएगा प्राइमरी डाटा को हम पीसे ड्मार कर रहे हैं ब्लड ग्रूप आपको तो पता है या यह उसको है ब्लड ग्रूप वह पहले से परपस से यूज मतलब वह अपना जो है कहीं न कहीं चेक करवाया था और उसको पता है तो वह ब्लड ग्रूप कहीं न कहीं उसके पास है लेकिन बीस चोका नहीं है तो बीस बच्चों के लिए आपको पता करना होगा इकठा नहीं है तो यह प्राइमरी डाटा हो गया क्यकिये at no one members in family of your classmate आपके ले संख्या तो यह भी अपको बिए भी जाकर है न पיए चोर से भी प्राइमरी डाटा हो गया लेकिन मार्क ऑप्टेन था बच्चों से वह क्लास में यूज हो चुका है जब रिजल्ट इनलेसिस होता है तो यहां रिजल्ट रूम से एक्जाम रूम से आप कंसल्ट करेंगे तो यह आपका हो गया से कंडरी डाटा इसी तरह नंबर अप्लांट्स प्लांटेट वाइं हंड्रेड इसकूल डियूरिंग वन महुत सम्में जो हंड्रेड इसकूल का है वह आपका ही रिकॉर्ड से देख रहे हैं तो यह से कंडरी डाटा होगा अब नेक्स्ट ज़वाल देखते हैं सेवन टू ट लड़कियों का हाइट दिया गया है तो आपको फ्रिक्वेल्सी डिस्टिबूशन टेवल बनाना है तो इसमें सबसे छोटे सब फिर देखिए यहां पे जो कुछ प्रॉब्लेम आएगी तो आप चाहें तो ऐसे कर लें पहले 140 कौन-कौन सा नंबर यूज किया गया फिर 160 फिर 153 फिर 146 फिर 150 जो जो आ रहा है वह यूज करें 148 उपर नहीं आया तो 148 तो इस तरह से हम नंबर को देख लेंगे कौन-कौन सा नंबर यूज किया गया है यदि आपके पास आप यूज क्लास इंटरवल के हिसाब से बनाया है तो इससे आपको सुबदा होगी आप देखिए इसको हमने बनाया है यह है नबर सेवेंद का यह यहां पर लड़कियों की लंबाई यानि हाट अपगर्प्स लिख सकता है सेंटीमीटर में और इसको मिलान जिनको टेली मार्क कहते हैं इंगलिस में टेली मार्क और यह फ्रिक्वेंसी कहलाता है पहली मार्क में क्या होता है ऐसे लगाते एक दो तीन चार और पार इस तरह से काउंटिंग होती है और उसका हम प्रेयोग करते हैं अब इसका यूज करके हमने बनाया और यहां पर देखे 30 बच्चों का है तो यहां टोटल 30 होनी चाहिए इसकी बार अब इस तरह से बनाएं अब नेक्स सवाल देखते हैं अब नेक्स सवाल है केरा दिखाइव यूज की फैट्रीफिट है तक दिया गया है तो इसको जीडू और 9 ऐसमल पॉइंटों को फ्रिक्वेंसी तेबल में बनाना है तो जीडू से नाइन तक कितनी वार यूज किया गया है तो इस तरह से जीडू से लेके 9 तक हम मैं इसमे से यहां पर डिजिट लिख सकते हैं जीरो टू नाइन और यह कितनी बार यूज हुआ है यह हमने बनाया हुआ है और फिर इसको इसको यहां पर डिजिट लिखेंगे यहां पर टैली मार्क्स और यह फ्रिक्वेंसी य सको इसको कितनी बार यूज किया तो यहां पर हमने टैली करना है जोगी थर्टीफाइब टोटल है कि नहीं है तो यहां पर इसका मतलब हमारा सही है ठीक है आप इस तरह से बना करके भेजें नेक्स सवाल हम देखते हैं नेक्स सवाल है दबलत ग्रुप यहां पर नबे तीस बचों का जो ब्लड ग्रूप है वो रिकॉर्ड किया गया है यह दिया गया तो इसका कहरा डिस्ट्रीबिशन टेवल बनाने तो आपको पता होनी चाहिए जो कि ब्लड ग्रूप कौन-कौन सा होता है ए बी ओ और ए बी चार ब्लड ग्रूप होता है तो इ देखलें इस तरह से ब्लड ग्रूप और फिर टेली मार्क और बारंबार तरह फ्रिकुएंसी तो इस तरह से ए कितनी बार यूज हुआ है साथ बी कितनी बार हुआ है 9 ए बी आठ और वह ग्रूप है तो टोटल तीस यहां भी 30 है तो इस तरह से बनाएं अब नेक्स सवाल कि यहां भी आप से कहा जा रहा है स्कोर आउट अफंडेड अप्टेंस बाइटी स्टुडेंट्स इन मैथमेटिक्स टेस्ट आज फोलो यानि 33 बचों का सो नंबर के क्वेस्टन पेपर में जो नंबर आये हैं उसका बनाया हुए उसके बाद उसको फ्रिक्वेंसी टेबल में बनाना है तो सबसे पहले आप बारी बारे से पहले की तरह ही 69 लिखने कौन-कौन सा नंबर यूज किया गया है वह नंबर आप लिख ले फिर फ्रिक्वेंसी टेबल में उसको एसेंडिंग और में सजाए तेबल जो होता है फ्रिक्वेंसी टेवल या कोई भी डिस्टि असेंबल किया जाता है इसमें बढ़िया तरीके से तो यह यहां पर हमने इसको बनाया है यह टोटल बच्चे 33 है यहां भी 33 है कितनी वार यूज हुआ है मिला पहले मार्क्स लिखेंगे टेली मार्क्स और फ्रिक्वेंसी यह इस तरह से बना करके अपने अपने ग्रूप से भेजे अच्छा लगे तो लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें धन्यवाद